एवरीवन, नेक्स्ट आर्टिकल हम जो देख रहे हैं वो भी सेकेंड ऑफ जून 2020 का है और ये आर्टिकल है Bussiness Standard का। और ये आर्टिकल लिखा है आकाश प्रकाश जी ने, जो कि अपांसा कैपिटल से संबंधित है। और ये कहते हैं कि नए सुधारों की कमी से कमज़ोर हो रही है छवि। कहीं ना कहीं इंडिया की जो, जो छवि है, जो इमेज है, वो कहीं ना कहीं कमज़ोर हो रही है क्योंकि यहाँ पर नए रिफॉर्म्स की कमी है। बात करें अगर लास्ट तीन महीनों की तो हमारे इंडिया का जो भी प्रदर्शन रहा है, परफॉर्मेंस रहा है, अगर कंपेयर करें जो इमर्जिंग मार्केट्स हैं उन उनके हिसाब से तो काफ़ी कमज़ोर रहा है। अगर रुपीस का या मार्केट का कंपैरिजन करें तो डॉलर के संदर्भ में अगर हम देखें तो लगभग थर्टी परसेंट की गिरावट इसमें दर्ज की गई है। और अगर एक इंडेक्स देखें जो कि ब्रॉड है, जिसको हम कहते हैं M S C I E M index, तो उसमें अगर देखें तो उसमें भी लगभग पंद्रह परसेंट की जो कमी है इंडेक्स है रिलेटेड टू मार्केट, तो इसमें भी लगभग फिफ्टीन परसेंट की गिरावट आई है। अगर बात करें हम एडिटर की तो उनके हिसाब से ये जो वीक परफॉर्मेंस रहा है इंडिया, ये कहीं ना कहीं इसके लिए जो रिस्पॉन्सिबल है वो है लॉकडाउन। और इसको हम देख सकते हैं वर्ल्ड लेवल पे कि जो सर्वाधिक अगर देखा जाए ब्रॉड वे में लॉकडाउन को, तो इस दौरान जो हर गवर्नमेंट है उसकी अर्थव्यवस्था में अपेक्षित जो मदद मदद उनको करनी चाहिए थी वो नाकाम रही है। और आर्थिक और जो आर्थिक तंगी जो देखने के लिए मिली है और उसके कारण से भी ये असर हम देख सकते हैं कि मार्केट में जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी हद तक गिरा है। लेकिन अगर इसमें ही हम अगर इंडिया को कंपेयर करें तो इंडिया का जो परफॉर्मेंस है भले ही थोड़ा कमज़ोर रहा है, लेकिन वो अभी बेहतर स्थिति में है। लेकिन हालात जो है वो अभी प्रतिकूल स्थिति में हो सकते हैं अगर हम भविष्य की बात करें तो। अगर बात करें भारत की रैंकिंग की या रेटिंग की तो उसमें निरंतर जो कम वीक परफॉर्मेंस रहा है, कमज़ोर प्रदर्शन रहा है, वो भी एक वजह रहा है। आज अगर हम देखें ब्रॉड बाज़ार जो है, व्यापक बाज़ार जो है, उसके तमाम जो मूल्यांकन किए जाते हैं या इवैल्यूएशन किए जाते हैं तो वो अभी तार्किक बने हुए हैं। लेकिन फिर भी जो मार्केट है या बाज़ार है वो काफ़ी बड़ा हिस्सा है और जो महंगे शेयर है उनमें अगर हिस्सेदारी देखा जाए तो भारत उसके कारण ही पीछे रहा है। सिचुएशन प्रेजेंट सिचुएशन अगर हम देखें तो 55 परसेंट जो अभी मार्केट है वो कैपिटल is to GDP, मतलब पूंजीकरण और जीडीपी का अगर रेशियो देखें तो अभी हम 2009 मार्च 2009 के स्तर पर हैं।
और अगर इसी रेशियो को देखेंगे तो 75 परसेंट लॉन्ग टर्म के लिए अगर हम देखें तो 75 परसेंट रहा है और यही जो रेशियो अगर हम देखें तो उच्चतम 100 परसेंट तक भी रहा है, जब हम कैपिटल भी संभाल पाएँ, साथ ही साथ आ, मतलब capital making in the sense आप बड़े बड़े उद्योग भी लगा पा रहे हैं और एसेट भी क्रिएट कर पा रहे हैं, साथ ही साथ आपका जीडीपी का भी ग्रोथ हो रहा है। इसको कहते हैं capital is to GDP ratio. और वहीं पर अगर बात करें बड़े बड़े शेयर्स की, जैसे मिड कैप निफ्टी हो गए, वो अगर जो अपने अगर उच्चतम स्तर है उससे लगभग उसमें चालीस परसेंट नीचे आ गए हैं। और इसके कारण से जो इसका बाज़ार है उसमें पूंजीकरण दिसंबर 2014 के स्तर पर आ गया है। अगर हमारे इंडिया की बात करें तो लगभग 230 ऐसी कंपनी हैं जो एक अरब डॉलर से अधिक के मार जो मार्केट है उसमें पूंजीकरण वाली है। एक कैपिटल इनका इन्वेस्टमेंट अगर देखा जाए तो कैपिटल इनका बेस है वो लगभग एक अरब डॉलर से ज़्यादा का है। और यह अगर तादाद देखें तो ये भी 2007 के लेवल पर आ गई है। 2017 में लगभग 330 ऐसी कंपनियाँ थी जो कि अपने उच्चतम स्तर पे थी। आज अगर हम देखें तो लगभग केवल 10 ऐसी कंपनियाँ हैं जो मार्केट कैपिटलाइजेशन में लगभग 25 अरब डॉलर से अधिक है, केवल 10। और अगर 2017 में देखते हैं तो लगभग 330 कंपनीज थी। तो काफ़ी डाउनफॉल हमको देखने को मिला है।